हे गाइस, कैसे हो आप लोग? मैं Rishabh आपका स्वागत करता हूँ मेरे channel knowledge booster with Rishabh में। तो आज का हमारा टॉपिक है सेकेंड वीक ऑफ जुलाई, 8 से लेकर 14 जुलाई तक के currentaffairs, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गए, most important question currentaffairs है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बोल दूँ कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट currentaffairs हैं आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ और subcribe करें हमारे चैनल को। ओके, सो बिना कोई टाइम वेस्ट किए हुए लेट्स स्टार्ट आवर वीडियो। तो पहला क्वेश्चन हमारा क्या है, पीएम नरेंद्र मोदी 10 जुलाई को इनॉग्रेट किए एशिया का लार्जेस्ट सोलर पावर प्लांट, वो किस स्टेट में है? तो इसका आंसर है option number A, Madhya Pradesh. Madhya Pradesh में आपको पीएम मोदी ने 10 तारीख को इनॉग्रेट किया एशिया का, ये आपको याद रखना है, एशिया का सबसे बड़ा, एशिया का सबसे बड़ा सोलर पावर प्लांट है रेवा डिस्ट्रिक्ट, रेवा डिस्ट्रिक्ट मध्य प्रदेश में, जो कि लगभग 750 मेगावाट का प्लांट है और ये वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा हुआ और ये प्लांट जो है लगभग 1590 एकड़ ऑफ लैंड में फैला हुआ है। Okay, so moving to our next question, what is the name of India's first social media app launched by Prime Minister, uh, Venkaiah Naidu? Okay, Venkaiah Naidu के द्वारा लॉन्च किया गया अभी सोशल मीडिया एक ऐप है, अपना सोशल मीडिया ऐप इंडिया का, तो वो ऐप कौन सा है? तो इसका आंसर है option number D, that is Elements. Okay, हमारे वीपी ने, वाइस प्रेसिडेंट ने, वेंकैया नायडू जी ने अभी ही लॉन्च किया है इंडिया का अपना सोशल मीडिया ऐप जिसका नाम है एलिमेंट्स, और इसमें आप free video call, audio call कर सकते हैं और साथ ही साथ चैट कर सकते हैं, ग्रुप्स, ग्रुप चैट भी कर सकते हैं। ये लगभग 1000 आईटी प्रोफेशनल्स ने मिल करके ऐप बनाया है गुरुदेव श्री श्री रविशंकर के इनिशिएटिव पे। ओके, जो कि हमारा मेड इन इंडिया जो हमारा वेंचर है उसे बूस्ट करेगा। सो ये आप ट्राई कर सकते हो इस ऐप को, एलिमेंट्स नाम का ऐप है। Okay, so moving to our next question, which state, which Indian state has become the first state where all the households have LPG gas connection? किस ऐसा कौन सा स्टेट बन चुका है एल जिसकी जहाँ पे हर एक घर में एलपीजी गैस कनेक्शंस मौजूद हैं? तो वो है आपका option number A, it's is Himachal Pradesh. Himachal Pradesh हमारा पहला स्टेट बन चुका है जहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं जयराम ठाकुर, और उन्होंने बोला है कि लगभग 1.35 लाख फैमिलीज़ को पूरी तरीक़ा से गैस कनेक्शंस मिला है अंडर प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना। Okay, <clears throat> so moving to next question, अभी रिसेंटली इन्फॉर्म रिपोर्ट 2020 में बताया गया है कि मैनेज करने के लिए, क्राइसिस को मैनेज करने के लिए और डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए हमारा इंडिया का रैंक कितना है, तो उससे इंडिया का रैंक अभी पता चला है, that is, uh, option number B, thirty first rank पे है हम लोग। तो हम लोग का बहुत डिटोरेट है कंडीशन हमारा, जिसमें थर्टी फर्स्ट रैंक पे है, ऑलमोस्ट अ रिस्क ऑफ 5.4, जिसमें हम लोग का काफ़ी रिस्क होता है इन द ह्यूमंस। ओके, और साथ ही साथ इसको टॉप किया है सोमालिया ने, जहाँ पे द रिस्क इज़ ऑफ 8.9, और ये nine one ninety one countries का रिपोर्ट होता है, जिसमें इंडिया का पोजीशन है थर्टी फर्स्ट और फर्स्ट किया है सोमालिया ने। ओके, सो अभी एक बुक निकली है getting competitive a practitioners guide for India, जो कि अपने 60 साल के एक्सपीरियंस से, अपने लीडिंग इंडस्ट्रियलिस्ट हैं वो, उनके 60 साल के एक्सपीरियंस से ये बुक लिखा है getting competitive a practitioners guide for India. तो ये बुक लिखा है आपको आर सी भार्गव ने। ओके, ये बुक लिखा है आपको आर सी भार्गव ने, जो कि मारुति सुजुकी के चेयरमैन है। ओके, ये अपना ये और ये बुक पब्लिश हुआ है आपको हार्पर कॉलिंस से, और ये अपना एक्सपीरियंस, जो इनका एक्सपीरियंस रहा है इंडस्ट्रीज़ के तरफ, उसको अपने एक बुक में लिखे हैं जिसका नाम है getting competitive a practitioners guide for India. Okay, जिसके द्वारा आपको इंडिया एक इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्री बन सके। So moving to our next question, who becomes the country's sixty sixth grand master with a rating of 2495? अभी इंडिया के या कंट्री के सिक्सटी सिक्स्थ ग्रैंड मास्टर कौन बन चुके हैं? तो उसका आंसर है आपको option number A, he is G Akash. G Akash जो है मात्र 23 साल के हैं, चेन्नई तमिलनाडु से, जो कि कंट्री के सिक्सटी सिक्स ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। ओके, और ये जो है आपको फाइट के द्वारा निकाला जाता है, फाइट फेडरेशन। ओके, और इंटरनेशनल चेस फेडरेशन का जो हेडक्वार्टर्स है वो लाउसेने में है, स्विट्जरलैंड, और वहाँ उसके प्रेसिडेंट जो हैं अर्काडी व्लादिमीरोविक हैं। Okay, so moving to our next question, अभी रिसेंटली किस बटरफ्लाई को खोजा गया है जो कि इंडिया का सबसे लार्जेस्ट बटरफ्लाई है? तो उस इसका आंसर है option number B, that is golden bird wing. इससे पहले जो है गोल्डन बर्ड विंग का ही, अ, प्रजाति में माना गया था सादर्न बर्ड विंग को, जो कि सबसे बड़ा जिसका विंग स्पैन था। और ये जो है गोल्डन बर्ड, बर्ड विंग, इसका विंग स्पैन 194 मिलीमीटर का हो चुका है, जो कि 4 मिलीमीटर ज़्यादा है प्रीवियसली हमारा सदर्न बर्ड विंग से, वो जिसका 190 था। लेकिन इसके ये फीमेल है, ये जो गोल्डन बर्ड विंग है ये फीमेल है आपको, ये इसके मेल जो होते हैं उसका बर्ड विंग का स्पैन जो होता है वो मात्र 106 मिलीमीटर का होता है। तो फीमेल स्पीसीज है gold bird, golden bird wing की, जिस जो कि सबसे बड़ा बटरफ्लाई है। Okay, so moving to our next question, अभी फार्मूला वन रेसिंग जो हुआ था ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्रिक्स, उसको किसने जीता है? तो इसका आंसर है option number A, is Valtteri Bottas. तो 20 साल के मात्र 20 साल के फिनलैंड के ड्राइवर है वेल्टेरी बोटास, जिन्होंने season opening Austrian Grand Prix Formula One racing जीता है। ठीक है, और साथ ही साथ इन्होंने हराया है वर्ल्ड के नंबर 1 चैंपियन, जो पिछले बार चैंपियन रह चुके हैं लुइस हैमिल्टन, उनको इन्होंने हराया है। हाँ, अब ये क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अभी जो है डब्ल्यू एच ओ ने रिलीज़ किया है अपना, अ, रिज-, अ, बताया है कि दो डिजीज़ जो कि है मिजल्स और रूबेला, ये कौन से दो देश, कौन से दो साउथ ईस्ट एशियन देश से पूरी तरीके से ख़त्म हो गए, अपना अचीव किया, टारगेट अचीव किया 2023 से पहले ही। तो इसका आंसर है आपको option number D, that is Maldives and Sri Lanka. Maldives और श्रीलंका ने 2020 का टारगेट था कि वो लोग का रूबेला और मीजल्स जो है पूरी तरह से समाप्त हो जाएगा, लेकिन ये उन्होंने पहले ही कर दिया और ये 2020 में ही उनका पूरी तरीक़ा से वो ये दो डिजीज से फ्री हो चुके हैं। जैसे हमारा इंडिया जो है 2014 में आपको पोलियो से फ्री हो चुका था पूरी तरीक़ा से, उस तरह 2020 में श्रीलंका और मालदीव्स दोनों जो है मीजल्स और रूबेला दो डिजीजेस से मुक्त हो चुके हैं। Okay, so moving to next question. हाँ, who is the author of the book Mahavir the soldier who never died? तो महावीर नाम के बुक के राइटर का नाम क्या है? तो इसका आंसर है आपको option number C, he is A A K Shri Kumar. ठीक है, ए के श्री कुमार जो है उन्होंने ये बुक लिखा है जो कि गढ़वाली सोल्जर्स के बारे में बताया गया है, जो उन्होंने इंडो चाइनीज वॉर को लड़ा था जब। Okay, so moving to next question, who has signed a brand ambassador? Brand ambassador कौन बन चुके हैं लग्जरी राइड के? लग्जरी राइड के ब्रांड एम्बेसडर बन चुके हैं आपको option number C Sukhbir Singh. Sukhbir Singh जो है हमारे सिंगर, वो बन चुके हैं लग्जरी राइड के ब्रांड एम्बेसडर। ओके, और ये आपको अभी कम्युनिकेशन इनिशिएटिव चल रहा है इनके साथ, तो ये आपको दिखाई देंगे एड्स में भी Sukhbir Singh. Okay, so moving to next question, the cable TV operators of which country has banned all the news channels of India except Doordarshan? किस टीवी ऑपरेटर ने पूरे कंट्री के बैन कर दिया न्यूज़ चैनल को सिर्फ दूरदर्शन को छोड़ के? तो that is Nepal, K P Sharma Oli. तो उन्होंने क्या किया है, पूरी तरीक़ा से इंडिया के न्यूज़ चैनल को पूरी तरह से बैन कर दिया है एक्सेप्ट दूरदर्शन, दूरदर्शन, दूरदर्शन को छोड़ के सभी चैनल इंडिया के बैन हैं। ओके, क्योंकि ये जो हमारा टेंशन चल रहा है इंडिया और नेपाल का, इस बीच में ही ये डिसीजन हुआ है। ओके, सो अगला क्वेश्चन है अमडाओ गोन कुलबी, ये जो अमडाओ गोन कुलबी जो है वो किस कंट्री के प्राइम मिनिस्टर हैं जो अभी जिनका रिसेंटली निधन हुआ है, रिसेंटली डाई किए हैं वो? तो इसका आंसर है आपको option number B, Ivory Coast. Ivory Coast के वो प्राइम मिनिस्टर थे जिनका निधन हो गया है 8 जुलाई 2020 को, जो कि वो फ्रांस से ट्रीटमेंट करा के आए थे अपना, लेकिन फिर उनकी मौत हो गई। 2 महीने बाद ही उनकी, जब वो ट्रीटमेंट करा के आए तो वो उनकी मौत हो गई। और ये कहाँ के, कहाँ के थे प्राइम मिनिस्टर आपको? आइवरी कोस्ट के। ओके, 61 ईयर्स के। So moving to next question, which Arab country announced to send probe to Mars to capture comprehensive image and of the weather in the atmosphere of Mars? तो मार्स के एटमॉस्फेयर को कैप्चर करने के लिए किस अरब नेशन ने एक इनिशिएटिव लिया है? तो that is option number A, United Arab Emirates. Okay, UAE ने ये काम किया है। ओके, So moving to our next question, आप देख सकते हो इसको। और हाँ, पीडीएफ जो है आपको, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, सो आप वहाँ से पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। और अगर कुछ भी और दिक्कत हो तो please you can message me on Insta, my Insta ID is also in the description box. Okay, so moving to our next question, fifteenth, prime minister Narendra Modi ने अभी रिसेंटली लॉन्च किया है टू सेवन फिफ्टी मेगावाट का Rewa ultra mega solar plant in which state. अच्छा, ये क्वेश्चन वापस आ चुका है, तो ये रिपीट क्वेश्चन है, तो इसका ऑप्शन है option number C Madhya Pradesh. Madhya Pradesh में ही हुआ था ये लॉन्च। ओके, मैंने बताया था आपको, क्वेश्चन नंबर वन ही चाहिए, वो रिपीट हो चुका है, सॉरी। सो अभी who has been honoured to the BET 2020 humanitarian award, अपने लॉन्ग स्टैंडिंग फिलैंथ्रोपिक वर्क के लिए किन्हें बेट का 2020 ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड मिला है? तो it the answer is option number A Beyonce. Beyonce जो है एक वेल नोन सिंगर है और अपना उनका बहुत सारा पार्ट जो वो बी गुड फाउंडेशन के साथ करती है, जिसमें उन्होंने कोविड नाइन्टीन के रिलीफ एफर्ट्स के लिए काफ़ी काम किया। और ये जो अवार्ड उनको दिया गया है वो अवार्ड दिया गया है फॉर्मर फर्स्ट लेडी यूएसए की मिशेल ओबामा के द्वारा। बेट जो है ये एक अमेरिकन अवार्ड शो है जो कि अफ्रीकन अमेरिकन्स को, मीन्स ब्लैक पॉपुलेशंस को और माइनॉरिटीज़ को अवार्ड देता है in the field of music, acting, sports and other fields. Okay, और ये एस्टेब्लिशमेंट हुआ था इसका 2001 में by the Black Entertainment Network television network. Okay, so moving to next question. ये क्वेश्चन का आंसर आपको सीधे दिया हुआ है कि इंडियन रेलवेज ने एक सोलर प्लांट सेटअप किया है। ओके, तो इसके बारे में जो मैंने पिछले क्वेश्चन आपको दिया था कि एमपी में सेट हुआ है, तो इंडियन रेलवेज ने इसे सेट किया है, उसके बारे में कुछ जानकारी दी गई है। इंडियन रेलवेज ने इसके साथ पार्टनरशिप किया है Bharat heavy electricals limited भेल, भेल के साथ पार्टनरशिप किया गया है। भारत ने ये काम किया इंडियन रेलवेज ने, जिसका टारगेट है कि नॉन जीरो कार्बन इमिशन हो 2020 तक। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव लिया गया है इंडियन रेलवेज़ के तरफ से। तो इंडियन रेलवेज़ के तो रेलवे मिनिस्टर हमारे कौन है? That is Piyush Goyal. भेल के चेयरमैन एंड एमडी कौन है? नलिन सिंघाल। और उसका हेडक्वार्टर जो है वो दिल्ली में है। So moving to our next question, which day in India celebrated every year National Fish Farmers Day? National Fish Farmers Day कौन सा दिन मनाया जाता है आपको? इसका आंसर है आपको option number A, that is tenth of July, जो कि आपको ऑनर करता है फिश फार्मर्स को, एक्वाप्रेन्योर्स को, फिश फोल्कर्स को, जो उन्होंने इतने साल से हम लगातार काम कर रहे हैं, हमारे लिए मदद कर रहे हैं। तो इसके लिए एक डे मनाया जाता है जो कि है टेंथ जुलाई को हर साल नेशनल फिश फार्मर्स डे। और ये इस, इस साल जो है वो सिक्सटी थर्ड मनाया गया था, ये sixty third national fish farmers day मनाया गया था। Okay, so which organisation will launch Amazonia one? अच्छा, अमेजोनिया वन एक मैं आपको बताता हूँ इसके बारे में। तो किसने इसे लॉन्च किया है? इसरो, ईसा, नासा या स्पेस एक्स? तो हमारा Indian space research organisation ISRO ने अमेजोनिया वन को लॉन्च किया है। तो ये क्या है आपको? ये आपको एक ऑन बोर्ड सैटेलाइट है जो कि पी एस एल वी, हमारा system P S L V polar satellite launching vehicle से लॉन्च होगा। इसरो इसे लॉन्च करेगा अमेजोनिया वन को, जो कि ब्राज़ील का पहला सैटेलाइट होगा अर्थ ऑब्जर्वेशन के लिए, जो कि डिजाइंड, असेंबल्ड और टेस्ट किया गया है पूरी तरह से ब्राज़ील में। तो ये Amazonia one. Okay, so moving to our next question, Hagia Sophia museum is in which country? Hagia Sophia museum recently अभी न्यूज़ में रहा है, तो वो किस कंट्री में है? तो इसका आंसर है option number B, it is in Turkey. तो मैं आपको बता दूँ, हागिया सोफिया म्यूजियम जो है तुर्की के गवर्नमेंट ने इसे वापस से इस म्यूजियम को मॉस्क बना दिया गया है। ये पहले मॉस्क था एक्चुअली में। सबसे पहले हागिया सोफिया जो है एक चर्च था जिसको एम्परर जस्टिनियन ने बनाया था। फिर जब ओटोमन तुर्क आए तुर्की में तो उन्होंने इसे चेंज कर दिया और क्या बना दिया, इसे हागिया सोफिया मॉस्क बना दिया। और फिर कुछ समय बाद तुर्की गवर्नमेंट ने इसे मॉस्क को म्यूजियम बनाया था 1934 में, और वापस से 2020 में, 2020 में क्या किया गया है, हागिया सोफिया, अम, म्यूजियम को मॉस्क बना दिया गया है वापस से। तो ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपको। Okay, so tropical storm Fay, Fay एक ट्रॉपिकल स्टॉर्म है जो किस कंट्री को हिट किया है? तो इसका आंसर है आपको option number A, that is USA. तो यूएसए का न्यू जर्सी, तो ट्रॉपिकल स्टॉर्म फे जो है अभी रिसेंटली जो फॉल किया है वो आपको न्यू जर्सी में फॉल किया है। Okay, so move to next question, which state chief minister was honoured with Paul Harris fellow recognition? ये एक बाहर देश का आपको रिकॉग्निशन है जो किस स्टेट के, हमारे इंडियन स्टेट के चीफ मिनिस्टर को मिला है? केरल, बिहार, हरियाणा या तमिलनाडु? तो answer is option number D, that is Tamil Nadu. Okay, that is Edappadi K Palaniswami Tamil Nadu के चीफ मिनिस्टर हैं जिनको ये अवार्ड मिला है टेंथ ऑफ July को by the Rotary Foundation of Rotary International School, that is Chicago. Okay, in Chicago में है ये, उनकी उसके द्वारा दिया जाता है पॉल हैरिस फेलो रिकॉग्निशन, जो मिला है किसे? CM of Tamil Nadu E Palaniswami को। Okay, so moving to our next question, अभी recently who is the prime minister of Singapore? Singapore के प्राइम मिनिस्टर कौन बने हैं? तो इसका आंसर है आपको option number B, that is Lee Hsien Loong. तो ली शेंग लुंग जो है आपको बन चुके हैं सिंगापुर के प्राइम मिनिस्टर, और with a record winning 83 of 94, 93 seats, 83 seats जीते हैं। और ये, अ, कोविड नाइन्टीन के समय में हुआ था इलेक्शन, और इस और ऑपोजिशन को मात्र 10 सीट मिला है, मात्र 10 सीट मिला है, और 83 सीट्स आपको पीपल्स एक्शन पार्टी जो कि आपको सिंगापुर के प्राइम मिनिस्टर ली शेंग लुंग के का पार्टी है, उसे मिला है। ओके, तो रूलिंग पार्टी हैज़ वॉन। तो ये था हमारा आज का सेशन। तो मैं होप करता हूँ कि आपको आज का वीडियो काफ़ी पसंद आया हो। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपको एग्जाम पर्सपेक्टिव से। तो अगर आपको पसंद आया हो क्वेश्चंस तो please hit the like button, share with share with your friends and also don't forget to subscribe और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। इस वीडियो का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, पीडीएफ वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो आप। और मैं आपको बता दूं कि कल से हमारा एनसीईआरटी कोर्स स्टार्ट होने वाला है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो। एनसीईआरटी का कल हिस्ट्री चैप्टर वन होगा। Okay, so please subscribe to our channel. तब तक के लिए जय हिंद।